दोस्तों, बिहार के स्वास्थ्य विभाग में एक नई बहाली को लेकर नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। ये बहाली बिहार के हर एक जिला में होने वाली है। टोटल पद की बात करें तो 624 पदों पर यह बहाली होगी, जिसके लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। सैलरी इसमें सत्रह हज़ार रुपये तक आपकी होने वाली है। इस बहाली के लिए किसी भी प्रकार की कोई एग्जाम नहीं होगी, सीधी भर्ती आपकी होगी। बशर्ते ये भर्ती जो है आउटसोर्सिंग कंपनी के द्वारा कराई जा रही है। तो इसके बारे में पूरी जानकारी बताएंगे। कई बार इस भर्ती को लेकर काफ़ी सारे लोग जो है फ्रॉड के शिकार भी हो जाते हैं। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा, हर एक जानकारी आपको डिटेल में समझ में आ पाएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इस अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे भी इस प्रकार की अपडेट आपको मिल पाएगा। और हमारे साथ Whatsapp Channel, टेलीग्राम से जुड़िए, क्योंकि वहाँ पर भी मैं बहुत सारा अपडेट देता हूँ, जो वीडियो मैं नहीं ला पाता हूँ वो सारा नोटिफिकेशन आपको वहाँ मिल जाएगा। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं, इस भर्ती के बारे में ए टू जेड जानकारी आपको डिटेल में समझाते हैं।
साथियों, अभी आप देख पा रहे होंगे यह ऑफिशियल नोटिफिकेशन बिहार सरकार राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार के द्वारा 16 जुलाई 2024 के डेट में जारी किया गया है। ये पत्र जो लिखा गया है विशेष कार्य पदाधिकारी सब प्रभारी डीएमयू इनके द्वारा लिखा गया है, जो कि यहाँ पर क्लियर बताया गया कि सेवा में MS Urmila international service private limited software technology park of India, इनका पूरा एड्रेस दिए गए, इनको ये लिखा गया है। अब विषय में यहाँ पर देखेंगे तो क्लियर बताया गया कि डीवीडीएमएस को रियल टाइम रखने, online indent receipt supply distribution consumption एवं ईएमएमएस पर उपकरणों की आपूर्ति हेतु अधियाचना प्राप्ति एवं जो अधिष्ठाप से संबंधित सूचनाओं की प्रविष्टि करने हेतु सदर अस्पताल से लेकर सामुदायिक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र स्तर तक एक एक जो डीएमयू की जो सेवा है उपलब्ध कराने को लेकर ये बताया गया है। मतलब क्या है कि बिहार के जितने भी आप स्वास्थ्य केंद्र आप देखते होंगे, जो यहाँ पर सदर अस्पताल होता है, सामुदायिक हॉस्पिटल होता है, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र होता है, वहाँ पर एक एक डीएमयू का जो सेवा है उपलब्ध कराने को लेकर बिहार सरकार राज्य स्वास्थ्य समिति ने उर्मिला इंटरनेशनल को पत्र लिखा है कि हमें इतने जो है एम्प्लॉय चाहिए। देखिए, दरअसल जो डीएमयू इनका जो मुख्य रूप से काम होगा कि जितने भी आप देखते होंगे सदर हॉस्पिटल, वहाँ पर जो भी सामान्य होते हैं, जो भी दवाइयाँ होते हैं, इसके अलावा जो भी ऑनलाइन इंटेंट होता है, रिसिप्ट होते हैं, ये सभी का जो डाटा है आपको एक तरह से देख रेख वाला जो काम होता है, जैसे स्टोर कीपर जो होता है वो पूरा काम देख रेख करता है कि कौन सा सामान है कौन नहीं है, कितने सामान अभी जा रहे, कितने आ रहे, ये सब उनको स्टोर करने की काम रहेगी, ये सब काम आपको मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया है निर्देशानुसार राज्य के 35 सदर हॉस्पिटलों, 50 अनुमंडलीय हॉस्पिटलों और 40 रेफरल हॉस्पिटलों, दो सामुदायिक जो स्वास्थ्य केंद्र है, इसके अलावा 241 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है, वहाँ पर वहाँ पर एक एक व्यक्ति की आवश्यकता है। कुल मिलाकर 624 पदों पर ये जो बहाली है आपकी होने वाली है, चूँकि आउटसोर्सिंग के माध्यम से होगी। आउटसोर्सिंग के माध्यम से मतलब उर्मिला इंटरनेशनल जो है ये भर्ती प्रक्रिया को पूरी कराएगी। इन बातों को ध्यान रखिएगा। बाकी इन्होंने डिटेल भी दिया है कि कहाँ कितनी वैकेंसी है, वो भी आप यहाँ पर देख पाएंगे। नीचे जब आप आएंगे तो हर जिला का यहाँ पर डिटेल दिया गया है। जैसे अररिया में देखेंगे डीएच में एक बहाली है, एसडीएच में एक है, आरएच में नहीं है, सीएचसी में देखेंगे छः बहाली, पीएचसी में देखेंगे तीन बहाली है, टोटल ग्यारह पदों पर बहाली है। अरवल में छः है, औरंगाबाद में देखेंगे तेरह है, बांका में देखेंगे बारह है, बेगूसराय में बीस है, भागलपुर में उन्नीस है, भोजपुर में जो है आपको सोलह है। उसके अलावा देखेंगे बक्सर में आपको तेरह है, चंपारण, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण में उनतीस और बीस सीटें हैं, दरभंगा में बीस है, उसके अलावा गया में देखेंगे छब्बीस है, गोपालगंज में सोलह है, जमुई में देखेंगे ग्यारह है, जहानाबाद में देखेंगे ग्यारह है, कैमूर में बारह है और कटिहार में बीस है। उसके अलावा जो खगड़िया है वहाँ पर अठारह सॉरी आठ है। इसके अलावा लखीसराय में देखेंगे आठ है, मधेपुरा में देखेंगे पंद्रह है, मधुबनी में सत्ताईस है, मुंगेर में देखेंगे ग्यारह है, मुजफ्फरपुर में सत्रह है, नालंदा में तेईस है, इसके अलावा पटना में सत्रह है, पूर्णिया में चौदह है, रोहतास में चौबीस है, सासाराम में ग्यारह है, समस्तीपुर में छब्बीस है, सारण में देखेंगे इक्कीस है, इसके अलावा शेखपुरा में सात है, शिवहर में देखेंगे सात है, सीतामढ़ी में अठारह है, सिवान में इक्कीस है, सुपौल में देखेंगे आपके चौदह बहाली है, वैशाली में बीस है और कुल मिलाकर यहाँ पर देखेंगे छः सौ चौबीस पदों पर यह बहाली प्रक्रिया आउटसोर्सिंग के माध्यम से की जा रही है। बाकी और भी यहाँ पर जानकारी आपको दिए गए हैं जिसके बारे में आप इसे देख सकते हैं। नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उपलब्ध करवा दूंगा, आप इसको डाउनलोड कर कर पूरी जानकारी आप खुद से भी रीड आउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर होता कैसे है। तो देखिए, इसमें होता यह है कि जो कैंडिडेट 12वीं पास होते हैं, जिनकी उम्र 18 साल मिनिमम होते हैं, उन लोगों को अप्लाई करना होता है। अब अप्लाई करने के लिए आपको ये ये जो कंपनी है M S Urmila international private limited, इनसे आपको संपर्क करना होता है। अब ये लोग क्या करते हैं कि जो बच्चे इनसे संपर्क करते हैं उसका ये लोग एक एग्जाम लेते हैं। एग्जाम लेकर अगर आप क्वालिफाई करते हैं, जिसमें टाइपिंग टेस्ट और भी कंप्यूटर की नॉलेज ये सब आपसे देखी जाती है, अब ये सब अगर आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो फिर ये लोग क्या करती है कि आपको जहाँ भी आवश्यकता होती है हॉस्पिटलों में वहाँ पर आपको लगा दी जाती है। इसमें सत्रह हज़ार पाँच सौ के अप्रॉक्स में सैलरी निर्धारण होता है। इसमें आपको कुछ सैलरी जो है आपको कटौती भी होती है। इन हैंड अप्रॉक्स पंद्रह हज़ार के करीब में इसमें आपको सैलरी मिलती है। तो जो लोग चाहते हैं इसके लिए अप्लाई करना तो आपको M S Urmila international service private limited, इनका जो ऑफिस है पटना में या एड्रेस है, यहाँ जाकर आपको बताना होगा कि सर जो नोटिफिकेशन अभी आए हुए हैं स्वास्थ्य विभाग में, इसमें हम काम करना चाहते हैं, हमारे पास क्वालिफिकेशन बारहवीं कंप्यूटर के ज्ञान है, जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है वो सभी का जीरोक्स करवा कर लेकर जाएंगे। उनके द्वारा एक फॉर्म दिए जाते हैं, उस फॉर्म को आपको भरकर जमा करना होता है। फॉर्म जब आप जमा कर देते हैं तो कुछ दिन बाद क्या है कि आपका एडमिट कार्ड इशू वो करते हैं एक हफ्ता के अंदर में ही। फिर जहां आपको सेंटर बनाया जाता है वहां जाकर एग्जाम देते हैं, एग्जाम में क्वालिफाई होते हैं, फिर आपकी इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर की जाती है। कई बार क्या होता है कि इस प्रकार की जब भी बहाली आती है तो काफ़ी सारे लोग फ्रॉड के शिकार होते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे ऐसे लोग होते हैं जो बीच में ही होते हैं, दलाल टाइप के। वो आपको बोलते हैं कि इसके लिए हमें एक लाख दो लाख रुपया चाहिए, मैं आपको इसमें सिलेक्शन दिलवा दूंगा। और काफ़ी सारे बच्चे दे भी देते हैं। कई बार काफ़ी सारे लोग सही भी होते हैं, पैसा लेकर भी आपको काम करवा देते हैं, बहुत सारे लोग पैसा लेकर काम भी नहीं करवाते। तो मैं कहूँगा कि इस प्रकार की जब भी जॉब आती है, आप अगर एलिजिबल है तो खुद से ट्राई कीजिए उर्मिला इंटरनेशनल से। अगर होता है तो सही है, नहीं होता है तो बिल्कुल भी आपको किसी को पैसा नहीं देना है, क्योंकि ये परमानेंट जॉब नहीं है। ग्यारह मंथ का अभी कॉन्ट्रैक्ट होगा, फिर ग्यारह मंथ बाद अगर आपकी काम अच्छी होती है, हॉस्पिटल में आवश्यकता होती है, तो फिर आपके काम को बढ़ाया जाता है। अगर काम पसंद नहीं आता या हॉस्पिटल को काम की ज़रूरत नहीं होती है तो फिर आपको निकाल भी दिया जाता है। तो ऐसे ये बहाली होती है, आउटसोर्सिंग कंपनी जब भी करती है। तो बाकी आप इस भर्ती के बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैंने जो भी अपडेट था वो आपको बताने की कोशिश किया।
साथियों, अभी आपने देखा मैंने इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी बताया। अगर आपकी इच्छा है इसके लिए अप्लाई करना तो आप अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते पैसा का कहीं भी डिमांड हो तो पैसा आपको नहीं देना है, वरना आप जो है फ्रॉड का शिकार हो सकते हैं, क्योंकि ये बहाली आपकी परमानेंट नहीं होने वाली है, कभी भी आपको निकाल दिया जा सकता है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।